हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिहार का फेमस champaran Handi Mutton की recipe, जिसे ahuna mutton भी कहते हैं। यह बिहार के साथ साथ पूरे वर्ल्ड में भी बहुत ही फेमस होता जा रहा है और क्यों ना हो, क्योंकि जब ये मिट्टी के बर्तन में धीमी धीमी आंच पर कोयलों और कंडों के ऊपर जब बनाया जाता है तो इसके अंदर जो मसालों के फ्लेवर हैं वो पूरी तरह से समा जाते हैं और रच बस जाते हैं। तो फिर बिना देरी किए recipe शुरू करते हैं और इसे बिना स्किप किए शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखें ताकि आप भी जान जाएं कि इसे आसानी से घर पर कैसे बनाया जाए। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे 500 ग्राम लंबाई में कटे हुए प्याज। जितना आपका मटन है प्याज भी आप उतने ही लें। हमने यहाँ पर 500 ग्राम मटन लिया है तो उसी हिसाब से 500 ग्राम प्याज भी ले लिए हैं। आप चाहें तो 500 ग्राम मटन में 300 ग्राम प्याज भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम यहाँ पर दरदरा कुटा हुआ लहसुन और अदरक डालेंगे। ध्यान रखें यहाँ पर हमें लहसुन और अदरक बारीक नहीं करने हैं, इस तरह से दरदरा कूटने हैं। तो 2 टेबलस्पून हमने कुटा हुआ लहसुन अदरक भी इसमें मिला लिया। अब इसके अंदर 1.5 टीस्पून नमक मिला लेते हैं। आप नमक कम डालना चाहें तो थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है। यहाँ पर हमने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। अब इसके साथ ही 2 टीस्पून धनिया पाउडर, चौथाई टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और इसके साथ चौथाई टीस्पून सौंफ का पाउडर भी मिला लेते हैं। अब हम इसके अंदर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देते हैं। आधा टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर इसमें डाल दिया। और इसके साथ ही अगर आप मटन मसाला डालना चाहें तो वो डाल लें, नहीं तो आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर 1 टीस्पून मटन मसाला इसके अंदर शामिल कर लिया है। अब इन सभी चीज़ों को हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इन्हें तब तक अच्छी तरह से मिलाते जाएं जब तक कि ये अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। और दूसरी तरफ हम गैस बर्नर पर सरसों का तेल गर्म होने के लिए चढ़ा देते हैं।
आधा कप सरसों का तेल हमने लिया है और उसके अंदर एक चुटकी नमक डालकर इसे धुआं आने तक हमें गर्म करना है और तेल को हमें बहुत अच्छी तरह से गर्म कर लेना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए।
तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और अब इस गर्मा गर्म तेल को हम प्याज वाले मसाले के अंदर आधा डाल देंगे और आधा बचा देंगे, जिसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तेल को भी मसालों के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर 500 ग्राम धुला हुआ मटन डाल देंगे। और मटन आप ध्यान रखें कि नली वाले पीस ही ज़्यादातर प्रेफर करें, तभी आपको यह खाने में मज़ा आएगा। मटन को भी मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसे आधे घंटे के लिए साइड में रख लेंगे। आप चाहें तो इसे 2-3 घंटे के लिए भी रख सकते हैं, तो इसका टेक्सचर और भी अच्छा आएगा।
मटन को पकाने के लिए हमने यहाँ पर एक अंगीठी ले ली है और उसके अंदर कोयले डाल लिए हैं। कोयलों को हम तब तक जलाएंगे जब तक कि वह जलकर अंगारे नहीं बन जाते। पारंपरिक तौर पर ahuna mutton को इसी तरह कोयलों की धीमी धीमी आंच पर पकाया जाता है, इसी से ये फ्लेवरफुल बनता है। हमने यहाँ पर मिट्टी की हांडी ले ली है और सरसों का तेल जो हमने बचा कर रखा था उसे दोबारा से गर्म कर लेंगे और मिट्टी की हांडी में डाल लेंगे और चारों तरफ फैला लेंगे। जब भी कभी आप मिट्टी के बर्तन में खाना बनाएं तो उसे डायरेक्ट यूज़ ना करें। सबसे पहले मिट्टी के बर्तन को आप पानी में 12 घंटे भिगो कर रखें और धूप में उसका पानी सूख जाने के बाद उसके अंदर सरसों या नारियल का तेल लगाकर फिर रखें और उसके बाद उसे खाना बनाने के लिए यूज़ करें। हमने यहाँ पर सरसों का तेल गर्म करके इसके अंदर डाल लिया है और अब इसके अंदर हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें हमने तेज पत्ता लिया है, साबुत लाल मिर्ची ली है 4-5 और इसके साथ ही 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक स्टार एनीज, 3-4 हरी इलायची, 2 बड़ी इलायची, 2-3 लौंग, एक जावित्री का टुकड़ा और कुछ काली मिर्चें इसके अंदर हम डाल लेंगे। इन खड़े मसालों को सरसों के तेल के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर मटन जो हमने आधे घंटे के लिए रखा था उसे भी इसके अंदर डाल लेंगे। अगर आप मटन को पकाने के लिए अंगीठी का यूज़ नहीं करते हैं या आपके पास कोयलों की सुविधा नहीं है तो आप इस हांडी को गैस बर्नर पर भी पका सकते हैं, लेकिन इसे डायरेक्ट गैस बर्नर पर नहीं पकाना है। पहले तवा गर्म कर लें और फिर तवे को हल्की आंच पर छोड़ दें और फिर इस मिट्टी की हांडी को उस पर चढ़ा दें। मटन को हांडी में अच्छी तरह से डाल लेने के बाद इसके अंदर हम 2 बल्ब लहसुन के साबुत ही डाल लेंगे। लहसुन को ना ही छीलना है ना ही काटना है, साबुत साबुत 2 बल्ब इसके अंदर डाल लेंगे और यही इस रेसिपी की जान है। इसे डालना बहुत ही ज़रूरी है, तो आप इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसके अंदर हमें ना तो पानी डालना है ना ही दही और टमाटर डालना है। इसकी साइज़ का एक ढक्कन हम ले लेंगे और गुथे हुए आटे की हेल्प से इसे सील कर लेंगे और जब ये धीमी धीमी आंच पर पकता रहेगा तो मटन के अंदर जो चर्बी होती है वो भी पिघलेगी और मटन का पानी भी रिलीज़ होगा। इसके साथ ही हमने जो 500 ग्राम प्याज लिए हैं वो भी अपना पानी रिलीज़ करेगा, तो इसमें हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है और एक लटपट सी यानी कि थिक सी ग्रेवी मिल जाएगी और इसी तरह से इसे लटपट या थिक ग्रेवी से बनाया जाता है। हांडी हमारी अच्छी तरह से सील हो चुकी है और इसे हम अंगीठी पर 1 घंटे के लिए पकाने के लिए छोड़ देंगे। हमें इसे अंगीठी पर धीमी आंच पर 1 घंटे तक लगातार पकाना है और बीच-बीच में ध्यान रखना है कि हर 15 मिनट में इस तरह से हमें अंगीठी से इसे उतार लेना है और कपड़े से अच्छी तरह से कवर करके केयरफुली हमें इस तरह से मटन को हिलाते रहना है ताकि ये चिपके नहीं और जले नहीं। और एक घंटे में हमें चार पांच बार इसी तरह से उतार उतार कर हिलाते रहना है और फिर अंगीठी पर चढ़ाकर इसे पकाते रहना है। एक घंटा हो चुका है और हांडी को हम आंच पर से उतार लेते हैं। नॉर्मली यह एक घंटे में पककर तैयार हो जाता है, लेकिन यह मटन की क्वालिटी पर भी डिपेंड करता है कि उसे पकने में कितना समय लगेगा। तो आप अपने मटन की क्वालिटी चेक करके उसे लगभग एक घंटा या सवा घंटे के लिए पका लें। अब हम इस ढक्कन को हांडी के ऊपर से हटा लेते हैं और देख लेते हैं कि हमारा मटन किस तरह का बना है। ये देखिए, हमारा champaran Handi Meat बनकर तैयार हो चुका है और इसकी रंगत आप देखिए किस तरह से ये लाल सुर्ख दिखाई दे रहा है। असली champaran Handi Mutton भी इसी तरह का दिखाई देता है। ये देखिए, एक एक पीस अच्छी तरह से पककर तैयार हो चुका है और बिना पानी डाले भी हमें एक लटपट सी थिक ग्रेवी मिल चुकी है। अब इस तैयार champaran Handi Mutton का रोटी या चावल के साथ आनंद उठाइए और आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। जब ये recipe आप बनाएंगे तो आपने आज तक की जो भी mutton recipes ट्राई करी होंगी आप उन सबको इसमें अलग पाएंगे। और अब जाने से पहले ढेर सारा लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ recipe को ज़रूर शेयर करें। और इसी तरह की मज़ेदार recipes हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप एक बार जाकर ज़रूर विज़िट करें। और recipes पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और पास ही लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम नए नए वीडियोज़ अपलोड करें तो उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे।